नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही स्टाइलिश, सुंदर और एकदम नए डिज़ाइन का बैग। इस बैग को बनाना भी बहुत आसान है। शेप और साइज़ बहुत ही बढ़िया लग रहा है इस बैग का। अंदर भी देखिए काफ़ी स्पेस है, काफ़ी जगह है। और दो पॉकेट इस बैग में मैंने लगाया है। एक पॉकेट ये बैग में सामने की तरफ, बिल्कुल ऐसा ही पॉकेट बैग में पीछे की साइड लगा हुआ है। इस बैग को आप किसी भी फैब्रिक से बना सकते हैं, जैसे सूट पीस वगैरह जो बच जाता है या Blouse piece बच जाता है, उससे ये बैग बड़े आराम से बन जाएगा। बहुत ज़्यादा कपड़ा इस बैग को बनाने में नहीं लगा है। मैं इस बैग को वेलवेट के कपड़े से बना रही हूँ और जो ब्लैक वाला कपड़ा इसमें मैंने लगाया है वो सूट का बचा हुआ कपड़ा है। चलिए देखते हैं कैसे बनता है ये बैग। सबसे पहले मैंने ये अस्तर लिया। अस्तर के लिए मैं पुरानी कुर्ती का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप कोई भी नया पुराना कपड़ा अस्तर के लिए ले सकते हैं। बीच में हाफ इंच मोटा फोम है और ऊपर ये मेन फैब्रिक, इन तीनों को मिला के पहले इस तरह सिलाई करना है, फिर इस तरह से ये खड़ी सिलाई करना है। तो इस तरह से इस तीनों को मिला के हम क्विल्टिंग कर लेंगे। नीचे अस्तर, बीच में फोम और ऊपर मेन फैब्रिक रख के इन तीनों को मैंने देखिए इस तरह से स्क्वायर शेप में क्विल्टिंग कर लिया है दोनों पीस को। अब इन दोनों पीस का मेज़रमेंट देख लेते हैं। लंबाई है 19 इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है 13 इंच। तेरह बाई उन्नीस यानी कि थर्टीन बाई नाइनटीन के ये दो पीस हमें लेने हैं। तो ये दो पीस मैंने लिया है। अब इसके अलावा दो और पीस लेने हैं छोटा सा, जो कि हम ये पॉकेट बनाएंगे। इसका लंबाई 10 इंच, दोनों की लंबाई 10 इंच है और चौड़ाई भी सेम है। चौड़ाई इसकी फाइव एंड हाफ इंच है यानी कि साढ़े पाँच इंच। इस तरह की देखिए दो पॉकेट लेना है हमें। अब सबसे पहले पॉकेट को तैयार कर लेते हैं। पॉकेट में लगाएंगे ये जिप। जिप की लंबाई है 10 इंच और इसमें नीचे की तरफ या तो आप लेस लगा लें या तो कोई भी मैचिंग का कपड़ा लगा लें। तो ये एक इंच चौड़ा कपड़ा मैं इसमें लगाऊंगी, नीचे की तरफ पाइपिंग करूंगी इसमें। तो देखिए पहले पॉकेट को इस तरह से रखना है। अब पॉकेट के ऊपर ये मैंने रखा है ये लगभग एक इंच चौड़ा कपड़ा। अब इसको देखिए सीधा कर लेंगे पॉकेट को और ये कपड़े को इस तरह से पलट के एक फोल्ड फिर डबल फोल्ड करके इस तरह से मोड़ते हुए और इसको पूरा सील लेंगे। आप अपने हिसाब से ये जो लेस है इसको चौड़ा या पतला अपने हिसाब से रख सकते हैं। पाइपिंग के बाद अब इसमें हम ऊपर की तरफ जिप लगाएंगे। तो देखिए ये पॉकेट को सीधा आप रखना है और जिप को उल्टा रख के सीलना है। अब वापस से देखिए जिप को इस तरह से पलटते हुए और ऊपर से प्रेस स्टिच करेंगे। इसी तरह से जो दूसरा पॉकेट है उसको भी रेडी कर लेना है, उसमें भी लेस और ये जिप को लगा लेना है। तो ये देखिए दोनों पॉकेट मैंने तैयार कर लिया है। अब इसको हमें बैग में अटैच करना है। इसके लिए देखिए इस तरह से ऊपर से नीचे की तरफ 4 इंच पे मार्क करेंगे।
इसको देखिए इस तरह से बीच से फोल्ड करते हुए सेंटर में इस तरह से निशान लगा लें। और ये देखिए फोर इंच नीचे, ये नीचे की तरफ फोर इंच पे निशान लगा लिया है मैंने। अब ये पॉकेट को भी देखिए इस तरह से बीच से फोल्ड करके इसके भी सेंटर में इस तरह से निशान लगा लें। अब ये दोनों जो सेंटर है ना, दोनों को मिलाते हुए और चारों तरफ से इस पॉकेट को इसमें सील लें। बिल्कुल इसी तरह से दूसरे वाले बैग में भी निशान लगा लें, दूसरे साइड में भी। अब देखिए इसमें पॉकेट लग गया है। इसी तरह से दूसरे वाले पीस में भी पॉकेट को मैंने लगा लिया है। तो दोनों पॉकेट तैयार हो गया है। अब इसमें बेल्ट लगाएंगे। बेल्ट की जो लंबाई है वो है 48 इंच। 48 इंच लंबा बेल्ट मैंने लिया है, दो पीस है। अब ये ऊपर से नीचे की तरफ थ्री इंच पे निशान लगा लें। देखिए ऊपर से नीचे की तरफ थ्री इंच पे ये निशान मैंने लगा लिया है। अब ये देखिए बेल्ट को इस तरह से रखना है कि ये पॉकेट के जो किनारा है ना उसके ऊपर इस तरह से आए, इस तरह से रखते हुए, और जहाँ ऊपर की तरफ हमने थ्री इंच पे निशान लगाया ना वहीं तक इसको सिलना है। तो यहाँ से यहाँ तक इस तरह से सिल लेना है और दूसरी साइड भी इसी तरह से दूसरा वाला जो पीस है उसमें भी आप निशान लगा के बेल्ट को सिल लें। अब ये देखिए दोनों में पॉकेट और बेल्ट लग गया है। अब पॉकेट और बेल्ट लगाने के बाद एक तीसरा पीस हम लेंगे। तो इसमें देखिए मैंने कलर ये ब्लैक रखा हुआ है और इसको भी क्विल्ट किया हुआ है। नीचे अस्तर, बीच में फॉर्म और ऊपर ये देखिए मेन फैब्रिक ब्लैक कलर का। इसकी भी लंबाई नाइनटीन इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो है थर्टीन इंच। अब इन तीनों को मिला के हमें सिलना है। तो देखिए पहले इसको यहाँ तक सिल लेंगे एक साइड, फिर दूसरे साइड इसको यहाँ से यहाँ तक सिल लेंगे। इस तरह से तीनों को जोड़ लेंगे पहले। अब ये दूसरी साइड का सिलाई कर लेते हैं। अब ये तीनों पीसेस को आपस में जोड़ लिया है। इसके बाद इसकी कटिंग करनी है हमें। तो इस तरह से देखिए बीच से, बिल्कुल बीच से इसको फोल्ड करेंगे, एकदम बराबर कर लेना है।
अब ये देखिए साइड से ये थ्री इंच पे निशान लगाना है, तो थ्री इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। और ये देखिए बगल से भी थ्री इंच पे इस तरह से निशान लगाना है, मतलब थ्री बाय थ्री का ये बॉक्स हमें बनाना है साइड में। दूसरी साइड भी ये थ्री बाय थ्री का बॉक्स बना लेंगे। तो ये थ्री बाय थ्री का ये दो बॉक्स नीचे की तरफ बना लिया है मैंने। अब इसी को बराबर एकदम करते हुए कट करेंगे। अब ये नीचे की कटिंग हो गई है, ऊपर भी हमें निशान लगाना है, लेकिन नीचे की तरफ हमने थ्री बाय थ्री का बॉक्स बनाया था, ऊपर की साइड हम टू बाय टू का बॉक्स बनाएंगे। तो ये देखिए दो इंच इधर से और दो इंच उधर से नीचे की तरफ इस तरह से बॉक्स बना लेना है। अब इसको दोनों को कट कर लेना है दोनों साइड। अब ये चारों साइड की कटिंग हो गई है। ऊपर की तरफ पहले हम जिप लगा लेते हैं इसमें। तो जिप के लिए देखिए इसकी लंबाई कटिंग के बाद हो गई है फिफ्टीन इंच, तो हमें जिप भी लेनी है फिफ्टीन इंच। तो ये देखिए फिफ्टीन इंच का जिप मैंने लिया है। अब इसको देखिए कपड़े को सीधा रख के और जिप को उल्टा रख के दोनों को मिलाते हुए इस तरह से सी लेंगे पहले। अब इसको सीधा करके ऊपर से प्रेस स्टिच करेंगे। अब जो ये बैक का दूसरा साइड है उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाते हुए सिलेंगे। अब देखिए बीच से इसको अलग कर लेंगे और ये दूसरी साइड भी प्रेस स्टिच कर लेंगे। जिप को देखिए बीच से मैंने अलग कर लिया है। अब इसके ऊपर ये प्रेस स्टिच करेंगे। अब जिप लगाने के बाद इसमें रनर डालेंगे। अब दूसरी साइड से दूसरा रनर डाल लेना है। तो ये रनर डल गया है। अब इसको हम उल्टा करेंगे।
अब बैग को उल्टा करने के बाद अब साइड साइड का सिलना है, लेकिन पहले ये जो हमने ज्वाइंट किया था ब्लैक वाला कपड़ा ना, इसमें वहाँ पर पहले हम ये पाइपिंग कर लेते हैं ताकि ये जो सिलाई है वो दिखे ना और किनारा सिलने में भी आसानी रहे। तो ये देखिए लगभग दो इंच चौड़ा कपड़ा मैं ले रही हूँ इसके लिए, और ये दोनों में पाइपिंग कर लेना है जहाँ पर भी सिलाई है वहाँ पर। तो देखिए एक साइड से पहले इस तरह से सिल लेंगे इसको। अब इसको इस तरह से पलटते हुए डबल फोल्ड करके सिल लेना है। अब जैसे ये पाइपिंग हो गया है ना, वैसे ही दूसरी साइड जहाँ पर ये सिलाई है ना वहाँ पर पाइपिंग कर लें। तो ये देखिए दोनों जोड़ में ये पाइपिंग मैंने कर लिया है। अब हम इसका साइड का ये जो भाग है इसको सिलेंगे। पहले ये किनारा सिल लेते हैं यहाँ से यहाँ तक, फिर ये यहाँ से यहाँ तक सिल लेंगे। अब ये दूसरी साइड का भी सिल लेते हैं। अब जैसे कि पहले हमने जहाँ पर ये सिलाई थी पाइपिंग किया था ना, वैसे ही इन दोनों किनारे में भी आप पाइपिंग कर लें। दो इंच चौड़ा कपड़ा लेके और इसमें भी देखिए जहाँ पर ये सिलाई हुई है ना दोनों साइड, इसमें इस तरह से पाइपिंग कर लें। उसके बाद ये चारों कोना सी लें इसका। अब ये देखिए ये दोनों किनारा भी मैंने ये पाइपिंग कर लिया है। अब केवल ये चारों कोना सिलना है। तो इस चारों कोना इस तरह से पहले देखिए ये बीच का इस तरह से मिलाते हुए बराबर करते हुए और फिर सिल लेंगे इसको। इसी तरह से ये दूसरा कोना भी इस तरह से बिल्कुल बराबर करते हुए सिल लेना है। अब ये दोनों नीचे का कोना सिल गया है। अब ये ऊपर का सिलना है तो ये देखिए जहाँ पर जिप है और जहाँ पर सिलाई है ना उन दोनों को मिलाते हुए और इसको भी सिल लेना है पूरा। ये देखिए ये सिलाई और ये जिप, इन दोनों को मिलाते हुए और फिर सिलाई करेंगे इसको।
अब जैसे कि हमने ये पाइपिंग किया था ना, जहाँ जहाँ सिलाई है वैसे ही ये चारों कोने में भी पाइपिंग को कर लेना है, जिससे कि सिलाई दिखे ना बैग में। तो ये देखिए, ये चारों कोना मैंने पाइपिंग कर लिया है। अब इस बैग को सीधा करके देख लेते हैं। बहुत ही सुंदर बैग बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल एकदम Designer bag की तरह ये दिख रहा है। आप इस बैग को ज़रूर ट्राई करना। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा बैग और मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.